अभी देखते हैं कि जैसे एक हमारा एरे है, उसको पूरे होल एरो एरे जो है उसको हम कैसे पास करेंगे। तो इसको मैं कमेंट सेक्शन हैश नहीं, पासिंग होल एरे। इसके प्रीवियस में हमने क्या देखा था कि इंडिविजुअल एलिमेंट को तो वो just like any other variable जो था कि हम जैसे कोई भी वेरिएबल को हम पास कर देते, हमने सारे एलिमेंट को एक एक करके हमने पास किया। अब हमारा कंसर्न ये है कि पूरे एरे को अगर हमें पास करना हो तो इसमें क्या हो गया, जैसे ये एक तो हमारा मेन function हो गया, जैसे हमारा मेन function रहेगा, उसके बाद ये कॉलिंग function है। तो अब सपोज कि एक हमारे पास एरे है और इसका जो साइज है सपोज टेन है और इसके अंदर एलिमेंट्स हैं टेन। अब यहाँ पे function, तो अब ये function हमने कॉल किया और यहाँ पे हमने क्या किया, एरे जो नेम है ये हमने पास कर दिया, यहाँ पे ये हो गया। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे एरे जो है डिक्लेयर जैसे हम करते हैं कि यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर जो ब्रैकेट है उसके अंदर साइज हम डिक्लेयर करते हैं, लेकिन जब हम पास करेंगे तो बस इसका नेम ही काफ़ी होता है। ये बस नेम पूरा हमने बस यहाँ पे नेम मेंशन कर दिया और इसके थ्रू ये पूरा का वहाँ पे हम एक्सेस कर सकते हैं। function कॉल हो गया। अब क्या है कि जहाँ पे जो कॉल्ड function है, तो अब जैसे सपोज कि यहाँ पे अगर वॉइड ही डेटा टाइप है और यहाँ पे मैंने function नेम हो गया। अब यहाँ पे function, क्योंकि जिस function को हम कॉल कर रहे हैं तो यहाँ पे पैरेंथेसिस, अब ये जिस टाइप का जो भी इसका डेटा टाइप होगा उसी डेटा टाइप का हमें यहाँ पे एक दूसरा एरे लेना पड़ेगा। जैसे इंटीजर है तो इंटीजर लेंगे, फ्लोट है तो फ्लोट। यहाँ पे अगर फ्लोट और इंटीजर के अलावा कुछ और, मतलब अगर इंटीजर हमने फ्लोट ले लिया, फ्लोट है इंटीजर ले लिया, तो कोई एरर नहीं आएगा, लेकिन वो लॉजिकल एरर आ जाएगा। हमारा जो आउटपुट है वो, वो जो डिज़ायरेबल होगा वो नहीं आएगा। उसको डिटेल में देखेंगे कि आखिर ऐसा क्या होता है इंटरनली। अगर वक्त मिला तो डिटेल में एक वीडियो करूँगा कि ऐसा जो डेटा हम अगर फ्लोट चेंज कर देते हैं हमारा वैल्यू क्यों डिफर करता है। अभी फ़िलहाल यहाँ पे तो बस हमें ध्यान देने वाली बात ये है कि अगर इंटीजर टाइप का एरे है तो हमें इंटीजर रखना है। अब यहाँ पे कोई भी एक हम दूसरा एरे ले सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने कुछ भी सम ले लिया और ये एरे होना चाहिए। ध्यान रहे कि ये जो है यहाँ पे ये डिक्लेयर, मतलब ये डिफाइन करता है कि एरे जो है जो function कॉल कर रहा है वो एक एरे पास कर रहा है, तो इसलिए हमने यहाँ पे एरे ही लेना है। और यहाँ पे ये जो साइज है ये ऑप्शनल है, हम दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे क्या है कि इसका एक बॉडी हो गया और इसके अंदर हम जो भी ऑपरेशन होगा वो करेंगे।
इसके प्रीवियस वाले में हमने जो देखा था कि जब हम कोई भी इंडिविजुअल एलिमेंट पास करते हैं तो यहाँ वाला जो एलिमेंट होता है वो एक्चुअल होता है और ये वाला जो होता है ये फॉर्मल होता है। यहाँ पे जब एलिमेंट हम पास करते हैं तो इसकी एक कॉपी जो, इसकी एक जो डेटा है वो कॉपी हो जाती है इस एलिमेंट में और इस पे वर्क होता है, मतलब जो भी हम ऑपरेशन कर रहे हैं। और जैसे ही हमारा ये फंक्शन का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो गया, ये जो इतने सारे वेरिएबल हैं चाहे जो भी वो एक्सेप्ट स्टैटिक, वो क्या होता है, वो डिस्ट्रॉय हो जाता है और कंट्रोल यहाँ पे आ जाता है। लेकिन जब हम एरे पास करते हैं तो ये जो होता है इसके कोई कॉपी नहीं बनती है, इसकी कोई कॉपी नहीं बनती है, वो एक्चुअल में जो एरे है वही पास होता है। अब क्या है कि जस्ट यहाँ पे थोड़ा सा मैं बताऊंगा थोड़ी सी डिटेल में ताकि कंफ्यूजन ना हो, और जब हम पॉइंटर पढ़ेंगे तो उसमें एकदम क्लियर हो जाएगा कि आखिर ऐसा क्यों होता है। तो ये जो एरे होता है हमारा, जो ये सी प्रोग्राम में है, तो इसमें जो एरे ये हमारा जैसे ये कोई भी नेम हो गया, एरे हो गया, तो इसमें zero one sorry zero one two three four five ये इंडेक्स नंबर हो गया। तो ये क्या है कि इंडेक्स नंबर। तो अब एरे ऑफ ज़ीरो, जैसे हमारा क्या हो गया array of zero one two three, तो हम इंडिविजुअल एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे कुछ भी ना दे, अगर बस एरे अगर हम करें, अगर एरे लिखे तो ये क्या देगा, तो ये एक्चुअल में ज़ीरोथ जो ये ज़ीरोथ इंडेक्स है ना, इसका एड्रेस, ध्यान में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये पॉइंटर में बहुत काम आएगा। तो ये जो एरे अगर हम बस लिखते हैं तो ये जो ज़ीरोथ इंडेक्स है इसका जो एड्रेस है वो इस वेरिएबल में मतलब हमें रहता है, वो एक्सेस करेंगे। यानी कि अगर हम एरे प्रिंट कर रहे हैं तो ये जो <clears throat> इसका जो इनिशियल एड्रेस होगा वो हमारा प्रिंट होगा। तो अब जैसे सपोज कि हमारा एरे है तो फर्स्ट जो एड्रेस है फोर्टी हो गया, फोर बाइट का है तो फोर्टी फोर, फोर्टी एट, और ये मतलब जो सीरियल में रहता है fifty two, fifty six, sixty ऐसे डेटा। तो ये जो एरे अगर हम प्रिंट करेंगे तो ये जो है हमारा आउटपुट देगा फोर्टी देगा, यानी कि मेमोरी एड्रेस। तो ये क्लियर। तो अब क्या होता है कि ये जो एरे है यहाँ पे हम जब ने जब यहाँ पे पास किया हमने, तो ये क्या है कि एड्रेस पास करेगा। तो अगर वहाँ पे इस एरे की जस्ट फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर फोर्टी है तो ये क्या कर रहा है, और ये एड्रेस है, ध्यान देने वाली बात है। तो ये जो एड्रेस है ये इसमें जो होता है कि असाइन हो जाता है, यानी कि दूसरा एक वेरिएबल क्रिएट हुआ जो कि सम है, लेकिन ये जो सम है ये, तो ये भी रेफरेंस किसको कर रहा है, इसी को। मतलब ये इसके पास क्या आया, बस इसका एड्रेस आया और कुछ नहीं। क्लियर। यहाँ पे जो एड्रेस यहाँ पे पास हुआ है हमारा, तो वही एड्रेस इसमें पास हो गया है। ये एक्चुअल में इस किसको रेफरेंस कर रहा है, फोर्टी को। तो अगर यहाँ पे अगर हम सम प्रिंट कर रहे हैं इसके अंदर में अगर, तो ये भी जो हमारा आउटपुट है फोर्टी ही देगा।
क्लियर? तो अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि अगर कोई भी हमारा function अगर हम एरे पास करते हैं और इसके अंदर हम यहाँ पे function के अंदर अगर कुछ भी मतलब यहाँ पे अगर हम चेंजेस करते हैं, ऑपरेशन करते हैं, तो वो जो होता है यहाँ पे हम करेंगे वो डायरेक्ट यहाँ पे ओरिजिनल वाले पे रिफ्लेक्ट होगा, यानी कि यहाँ पे कोई भी कॉपी नहीं बनता। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहाँ क्यों? क्योंकि ये जो है पूरा रेफरेंस यहाँ पे आ रहा है। मेरा ख्याल से ये क्लियर। तो अब बस एक एग्जाम मेरा और कुछ बताना है इसमें, आ, नहीं और कुछ नहीं है, बस यही ध्यान में रखना है कि पूरा, और बाकी अगर कुछ नहीं भी चीज़ें समझ में आई कि कैसे रेफरेंस करता है चाहे कुछ भी, तो जब हम पॉइंटर देखेंगे तो उसमें ये सारी पॉइंट क्लियर हो जाएंगे। तो अब इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया कि ये एक एग्जाम्पल है, ये हम कोई भी नंबर है उसका जो है हाँ, स्क्वायर करते हैं नंबर का। तो अब यहाँ पे क्या है कि जैसे ये नंबर हो गया, आ, एक एरे हो गया वन टू फाइव। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ, इसी पे लिखता हूँ, तो यानी कि ये नंबर हो गया one two three four five, तो यानी कि zero one two three four, और यहाँ पे डेटा है one two three four five. ये हमारा एरे हो गया। अब ये क्या है, function एरे, इसका नेम क्या हो गया, एरे हो गया। उसके बाद हमने क्या किया, function को कॉल किया, function कॉल हुआ और क्या लेके गया, एरे। और सपोज कि इसका जो स्टार्टिंग एड्रेस है ये एड्रेस हो गया और ये इंडेक्स हो गया, इसका 40 है, 44, 48, 52, 56। तो ये एरे जो होगा इसमें क्या कि ये क्या हो गया, इसमें 40 हो गया एड्रेस, ये पास करेगा। तो अब ये जब पास किया तो ये इसके अंदर आ गया एरे। यहाँ पे एक दूसरा वेरिएबल है, और लेकिन वेरिएबल है एरे टाइप का, लेकिन ये रेफरेंस किसको कर रहा है, ये भी फाइनली इसको ही कर रहा है, इसी एरे को। तो अब यहाँ पे क्या है कि इंटीजर एक लोकल वेरिएबल क्रिएट हुआ और यहाँ पे अब ये ज़ीरो टू फाइव आई चल रहा है, और फिर क्या करा, आई एरे, यहाँ एरे ऑफ आई यानी कि ज़ीरो टू फाइव जाएगा। तो ये अब एरे ऑफ ज़ीरो जब आया तो यानी कि ये किसको पॉइंट कर रहा है, एरे इसको। तो एरे ऑफ ज़ीरो फाइनली क्या है, वन ही है ना, क्यों? क्योंकि एक्चुअल पे ये वर्क कर रहा है। तो यहाँ पे वन हुआ तो यानी कि वन और फिर वन इंटू वन, तो ये दोनों अपडेट करके और फिर उसी पोजीशन में यानी कि वहाँ पे जो वन है तो इसमें वन रख दिया। सेकेंड टाइम यहाँ पे क्या हुआ, वन हुआ और वन वाले में डेटा क्या है, जी वन इंडेक्स पे जो फर्स्ट इंडेक्स है वहाँ पे टू है, तो टू इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर। और ये एरे ऑफ आई, तो ये किसको पॉइंट कर रहा है, इसको, यानी कि वन, तो ये जो टू है ये फोर हो जाएगा, ये जो थ्री है नाइन हो जाएगा, ये सिक्सटीन और ये ट्वेंटी फाइव।
तो यहाँ पे हम प्रिंट नहीं करें, इवन कि अगर यहाँ पे अभी हम यहाँ पे अगर प्रिंट करते हैं तो हमारा यही डेटा, क्यों? क्योंकि ये इसी को रेफरेंस कर रहा है तो हमारा यही आउटपुट मिलेगा। तो अब यहाँ पे हमने क्या किया कि यहाँ पे प्रिंट नहीं कर रहे, कर भी सकते हैं लेकिन हम देखने के लिए क्या ये एक्चुअल पे वर्क हुआ है, हमने यहाँ पे ऑपरेशन कर दिया। और अगर ऐसा होता कि एरे अगर दूसरा एक क्रिएट होता तो वो क्या होता है कि एक दूसरा वेरिएबल क्रिएट होता zero one two three four five और यहाँ पे एरे नेम होता one two four nine sixteen और ट्वेंटी फाइव होता। और जैसे ही हमारा फंक्शन कॉल होता तो इसमें डेटा रिमेन सेम रहता, लेकिन ऐसा नहीं होता है, यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये ओरिजिनल को रेफरेंस करता है। और जैसे ही ये फंक्शन हमारा क्लोज हुआ, मतलब ये डिस्ट्रॉय हुआ, तो हम जाके यहाँ पे इसी फंक्शन के अंदर हम प्रिंट कर रहे हैं ताकि हमें पता चले कि क्या ये सच में ओरिजिनल पे वर्क हुआ है ऑपरेशन। तो यहाँ पे जब हम प्रिंट करेंगे तो हमारा जो आउटपुट आएगा one four nine sixteen twenty five आएगा। तो इससे ये क्लियर हो गया कि जो हम फंक्शन हम पास करते हैं तो वो एक्चुअल पास होता है। बाकी ओके क्लियर। अगर कुछ और एग्जांपल मिलता है तो दूसरी बार बताऊंगा, अगर नहीं भी समझ में आया तो उतना टेंशन नहीं, बस आपको ये ध्यान में रखना है कि जब हम फंक्शन पास करते हैं तो बस उसका रेफरेंस आता है और ये ओरिजिनल पे वर्क करता है, बाकी कैसे वर्क करता है वो पॉइंटर में क्लियर होगा।